वेल, JKSSB ने ऑफिशियली फीमेल सुपरवाइजर का सिलेबस जो है वो नोटिफाई कर दिया है और हम लोगों ने भी ऑफिशियल सिलेबस के अकॉर्डिंगली अपने लेक्चर्स का जो टाइमिंग है वो बना दिया है। तो जिन बच्चों ने हमारा पेड कोर्स ज्वाइन कर लिया है उन सबको एक ही चीज बोलूंगा कि आपको अब फीमेल सुपरवाइजर के मटेरियल की टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, because हम सभी चीजें आपको प्रोवाइड करेंगे, like video lectures, notes, MCQs, test series and all. One more thing, that is hundred percent selection guarantee. तो जिन बच्चों ने अभी तक हमारा कोर्स ज्वाइन नहीं करा उन सबको एक चीज मैं बता दूं कि डोंट वेस्ट योर टाइम, अब सिलेबस आ चुका है। देखो, किसी भी एग्जाम को क्रैक करने के लिए सिर्फ सिर्फ मटेरियल को इकट्ठा करना ही सिलेक्शन नहीं होता, क्योंकि उस मटेरियल को जितना मर्जी आप इकट्ठा कर लो, मेन तो वही है ना कि जब एग्जाम में वो दो घंटे आपके सामने होंगे, उस दो घंटे में किस तरह से अपनी चीजों को एग्जीक्यूट करना सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज यही रहती है। तो इस दो घंटे में किस तरह से परफॉर्म करना है, इस चीज की तैयारी सिर्फ एक एक्सपीरियंस टीचर ही करवा सकते हैं आपको। ओके, सो आप लोगों अगर हमारा पेड कोर्स ज्वाइन करते हैं तो हम लोग आपको हंड्रेड परसेंट सिलेक्शन गारंटी देते हैं। आप सिलेक्शन क्यों गारंटी क्यों दे रहे हैं? क्योंकि इसके पीछे सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट रीजन ये है कि हम जो भी चीजें आपको पढ़ाएंगे, जो भी चीजें हम आपको करवाएंगे, वो एज पर JKSSB होगा। वो ट्वेल्थ लेवल की सोशियोलॉजी, ग्रेजुएशन लेवल की सोशियोलॉजी या यूनिवर्सिटी लेवल की सोशियोलॉजी नहीं पढ़ा रहे। हम लोग आपको वही चीजें करवाएंगे जो आपको JKSSB exam में पूछी जा सकती हैं, सो that कि आप लोग आराम से वही चीजें करें जो हम प्रोवाइड कर रहे हैं एंड उसको अच्छे से रिवाइज करें, प्रैक्टिस करें और फाइनली आपका सिलेक्शन हो जाए। तो जिन बच्चों ने अभी तक हमारा पेड कोर्स ज्वाइन नहीं करा तो ज्वाइन करने के लिए आप लोग मुझे मैसेज कर सकते हैं मेरे WhatsApp number seven double zero six double three two seven two four पे। जैसे आप इसमें मैसेज करेंगे आपको लिखना सुपरवाइजर कोर्स, ठीक है, सुपरवाइजर कोर्स, और उसके बाद आप लोगों को एक प्रॉपर मैसेज आ जाएगा जिसमें आपको हमारे लिंक्स वगैरह मिल जाएंगे ऐप के, आपको ऐप इंस्टॉल करनी है, देन उसके बाद आप कोर्स को बाय कर सकते हो। और मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज, हमारा जो ऑफर था ट्रिपल नाइन का वो अभी भी वैलिड है, वो चल रहा है, हमने इसको एक्सटेंड कर दिया है। तो जिन बच्चों ने अभी तक मतलब बाय नहीं करा तो उनके पास एक गोल्डन अपॉर्चुनिटी है, आप लोग बाय कर सकते हैं, क्योंकि आफ्टर सम टाइम इसका जो प्राइस है वो थ्री थाउजेंड हो जाएगा। तो अभी के लिए सिर्फ ट्रिपल नाइन है, आप लोग अभी इस नंबर पर मैसेज करें और ज्वाइन करें। देखो, आपको एक चीज मैं बताता हूँ, सिलेक्शन ना, सिलेक्शन सिलेक्शन के लिए आपको सारी चीजें पढ़ने की जरूरत नहीं है। याद रखना एक चीज, आपको पीएचडी करने की जरूरत नहीं है, आपको सिर्फ मेन मेन चीजें पढ़नी है और वही मेन चीजें ही हम लोग अपने सिलेबस में करवाते हैं, ठीक है। और बाकी आपकी खुद की लाइफ है, आपकी खुद की चॉइस है, you want to do whatever you want to do, you do that, okay. और मैं आपको सिर्फ यही बोलूंगा कि अभी कोर्स को ज्वाइन करो, बाय करो, अपनी जर्नी स्टार्ट करो। एटलीस्ट आप लोग कुछ मेहनत करना तो शुरू करोगे। कोर्स में ज्वाइन करने का सबसे बेस्ट पार्ट होता है कि एटलीस्ट आप लोग कुछ करना स्टार्ट कर देते हो, तो वो जो कुछ करने वाली चीज है ना, वही आपको सिलेक्शन की तरफ लेके जाती है। मतलब जो कोशिश, अगर आप ये सोचोगे कि कुछ बहुत बड़ा होगा, बहुत अच्छा होगा, कुछ ऐसा होगा, तो वो चीजें नहीं है। क्योंकि मैंने अपने लास्ट सात से आठ साल के एक्सपीरियंस के बेसिस पे एक चीज़ सीखी है कि अच्छी चीज़ें डेली जब आप करते हो तो ही रिजल्ट दिखता है। ओके, तो अगर आपको लगता है कि एग्जाम क्वालिफाई करना है और ये बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी है तो आप अभी ज्वाइन करिए, आज से ही मेहनत स्टार्ट करें, क्योंकि time is more important than anything else. Alright, thank you so much. चलिए स्टार्ट करते हैं। People, what's up guys, welcome to JKSSB online tutorial. मैं हूं सतीश और आज की इस वीडियो में हम लोग कंटिन्यू करेंगे हमारे caste system के टॉपिक को। ऑलराइट, सो आज की वीडियो में हम लोग कवर करेंगे merits and demerits of caste system. Okay, so start करने से पहले मैं पुराना वाला रिकैप करना चाहता हूं सो that कि आपको पता लग जाए हमने स्टार्ट कहां से करा, कहां रुके थे और कहां से कंटिन्यू करेंगे। क्लियर है? तो सबसे पहले अगर हम बात करें तो हम लोग कर रहे हैं टॉपिक टू। ठीक है, टॉपिक टू का नाम है सोशल स्ट्रेटिफिकेशन। क्या है? सोशल स्ट्रेटिफिकेशन। और सोशल स्ट्रेटिफिकेशन का मीनिंग मैंने आपको ऑलरेडी कई बार बताया है, मतलब सोसाइटी के अंदर जो लेयर्स है, जो डिवीजन ऑफ पीपल्स का हुआ है, ठीक है, जो सोसाइटी डिवाइड है on the basis of caste, class, colour, creed, gender, ठीक है, रेस, इन सब चीजों के बेसिस पे जो हमारी सोसाइटी डिवाइडेड है उस चीज को बोला जाता है सोशल स्ट्रेटिफिकेशन। क्या बोला जाता है? Social stratification. अच्छा, ये सोशल स्ट्रेटिफिकेशन जो वर्ड है कहां से लिया गया है? ये लिया गया है स्ट्रेटा वर्ड से। ठीक है, कौन से वर्ड से? स्ट्रेटा या स्ट्राटम। ठीक है, स्ट्राटा या स्ट्राटम वर्ड से लिया गया। अच्छा, ये जो वर्ड्स है ये, ये आ, किस मतलब पर्टिकुलर सब्जेक्ट्स का वर्ड है? ये जियोलॉजी का सब्जेक्ट, जियोलॉजी जो है उसका है एक, मतलब जियोलॉजी सब्जेक्ट में से लिया गया ये वर्ड है और किसी जियोलॉजिस्ट ने ये जो टर्म है वो दी है। ठीक है, और ऐसे जियोलॉजी में अगर हम बात करें, वो जियोलॉजी क्या है? That is a study of earth, study of study of earth. तो जियोलॉजी में ये जो स्ट्रेटा वर्ड है ये किसके लिए यूज होता है? लेयर्स के लिए यूज होता है। अब जो लेयर्स हैं वो रॉक की लेयर्स को भी बोला जाता है या सॉइल की लेयर्स को भी बोला जाता है। ओके, सो अब लेकिन हम लोग यूज कर रहे हैं इसको सोसाइटी के लिए, तो मतलब सोसाइटी में जो लेयर्स हैं वो बात करी गई है सोशल स्ट्रेटिफिकेशन में। ठीक है, समझ आई मैंने क्या बोला? अगेन मैं रिपीट करता हूँ। मैंने बात करी कि सोशल स्ट्रेटिफिकेशन का क्या मतलब होता है? Division of society, division of people, ठीक है, division of people on the basis of caste, colour and creed. ठीक है, that's known as social stratification. और उसके बाद मैंने कहा कि ये जो uh, कई बार क्वेश्चन पूछा जाता है कि which of the follow, which of what is the word, which of the following word is taken from uh, word stratification. तो कौन से वर्ड में से स्ट्रेटिफिकेशन वर्ड लिया गया है? दैट इज स्ट्राटा. ठीक है, तो स्ट्राटा का मतलब क्या होता है? स्ट्राटा का मतलब होता है लेयर। ठीक है, क्लियर है? ये एग्जाम में क्वेश्चन कई बार पूछा गया है, तो that's why I am explaining it बार, मैं इसको बार बार एक्सप्लेन कर रहा हूँ। यहां तक कोई डाउट नहीं है। ठीक है, अच्छा, ये सोशल स्ट्रेटिफिकेशन के अंदर हमने क्या पढ़ा? हमने सॉरी सोशल स्ट्रेटिफिकेशन के अंदर दो इंपॉर्टेंट टाइप्स है जो हमने पढ़नी है। पहली है दैट इज कास्ट.
caste system, दूसरा जो है दैट इज क्लास सिस्टम। समझ आई? यही दो आपके सिलेबस में दी है और यही दो हम लोगों ने कर ना, इससे ना इंपॉर्टेंट चीजें छोड़ेंगे ना फालतू की चीजें ऐड करेंगे। मेरा एक ही फंडा है, मुझे पता है कि एग्जाम क्वालिफाई करने के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज है कि सिलेबस में दी हुई चीजों को बिल्कुल सटीक तरीके से करना और उसको तीन से चार बार रिवाइज करना। यही सिलेक्शन का रूल है, यही सिलेक्शन का रूल है। और बच्चों के फेल होने का सबसे बड़ा जो कारण है वो ये है कि बच्चा बहुत डीप जाके पढ़ लेता है और रिवीजन जीरो टाइम करता है। यही सबसे बड़ा फेलियर का कारण है। बच्चे को नॉलेज तो बहुत हो जाती है लेकिन बिना रिवीजन करे उस दो घंटे में परफॉर्म कर पाना, मतलब ऐसे समझ लो कि दूर से देख के किसी को स्विमिंग करते हुए और पानी में कूद जाने के बराबर होता है। ठीक है, तो इसीलिए मैं कोई भी ऐसी चीज नहीं छोड़ूंगा वो आप जो आपके सिलेबस में दी गई है, लेकिन मैं ऐसी कोई चीज करूंगा भी नहीं जो आपके सिलेबस में नहीं दी है लेकिन आपको लगता है कि ये थोड़ा इससे रिलेट करता है, इसमें आ सकता है, मैं वो चीजें बिल्कुल भी नहीं करूंगा। क्योंकि मुझे पिछले सात से आठ साल के एक्सपीरियंस के बिहाफ पे मैं आप लोगों को एक चीज बोल सकता हूं कि जो भी मैं आपको करवाऊंगा बस आपको सिर्फ वही करना है, इसके ना फालतू आलतू फालतू की चीजें ऐड नहीं करनी। अगर आप करोगे तो वो जिम्मेदार आप हो, मैं नहीं हूँ। ठीक है, मैं वही कंटेंट की जिम्मेदारी लूंगा जो मैं पढ़ा रहा हूँ। तो इसीलिए मैंने जितना करवा रहा हूँ, जो करवा रहा हूँ, बस आप आराम आराम से आंखें बंद करी करके वो करो, बाकी गारंटी जो है वो मेरी है। ठीक है, अभी तो हमने सिर्फ स्टार्ट करा है, अभी बहुत बड़ी बड़ी लंबी जर्नी है जो हमने तय करनी है। क्लियर है? तो I hope आपको समझ आ गया होगा। चलिए हम लोग क्या कर रहे हैं, सोशल स्ट्रेटिफिकेशन में हम लोगों ने caste system जो है वो कंटिन्यू करा है और caste system में हम इसके मीनिंग कर चुके हैं, हमने डेफिनेशंस की बात करी, हमने ओरिजिन की बात करी, फिर हमने फीचर्स की बात करी। आज की इस वीडियो में हम लोग मेरिट और डीमेरिट की बात करेंगे। ठीक है, तो ये कवर करने के बाद आपका ये जो caste system वाला है ये डन हो जाएगा। फिर उसके बाद हम क्लास स्टार्ट करेंगे। क्लास कवर करने के बाद इन सभी पूरे सेकंड वाले टॉपिक के एमसीक्यूज करेंगे पूरे फुल सिलेबस के, सो that कि आपको इजीली कवर हो जाए। ठीक है, तो caste system के मेरिट और डीमेरिट स्टार्ट करने से पहले मैं आप सबको कास्ट के बारे में फिर से थोड़ा रिकैप करना चाहता हूँ सो that कि आपको क्लियर हो जाए। देखो caste system में हमने क्या चीजें पढ़ी। caste system में सबसे पहले तो हम इसके इसके बारे में अगर जानें तो caste system एक वो सोशल स्ट्रक्चर है, ठीक है, इट्स अ सोशल स्ट्रक्चर, मतलब सोसाइटी में वो caste system वो स्ट्रक्चर है जिसके बेसिस पे हमारी पूरी सोसाइटी जो है वो डिवाइडेड है। ठीक है, हमारी सोसाइटी जो डिवाइडेड है ये उस तरह का एक सोसाइटी का स्ट्रक्चर बना हुआ है। अब इसके ओरिजिन के बारे में जब मतलब इसका ओरिजिन कैसे हुआ वो डिफरेंट डिफरेंट थ्योरीज मैंने उसमें पढ़ाई, उसमें अलग हर एक बंदे का अलग अलग व्यू है कि इसका वर्णा के थ्रू हुआ, या किसी ने कहा कि ऑक्यूपेशंस थे उसके थ्रू हुआ, किसी ने कहा कि आ, कुछ ने ट्रेडिशनल थ्योरी में कहा कि भाई ऐसे ऐसे बात थी ब्रह्मा जी ने बनाया, मतलब हर बंदे ने अपना अपना ओरिजिन जो है वो दिया है। लेकिन caste system में हमने मेनली क्या पढ़ा कि ये एक ऐसा सोशल स्ट्रक्चर है जिसके बेसिस पे सोसाइटी जो है वो डिवाइडेड है। ठीक है, तो ये चीजें हम लोगों ने कास्ट में पढ़ी। लेकिन जो क्लास सिस्टम है ना वो टोटली से डिफरेंट है। क्लास सिस्टम जो है ना वो किस फैक्टर पे डिपेंड करता है, ये जैसे ये आ, मतलब सोसाइटी के सोसाइटी के स्ट्रक्चर्स पे डिपेंड करता है ना caste system, लेकिन क्लास जो सिस्टम है this is depends on the factor of what, on the factor of wealth. मतलब जिस बंदे के पास ज्यादा पैसा है ना तो वो जो जब वेल्थ या प्रॉपर्टी पॉइंट ऑफ व्यू से सोसाइटी डिवाइड होती है उसको बोलते हैं हम क्लास सिस्टम। लेकिन जब हम क्लास सिस्टम स्टार्ट करेंगे एक एक चीज बहुत बारीकी से समझाऊंगा और एक्सप्लेन भी करूंगा। लेकिन आज की वीडियो में हम लोग अब कंटिन्यू करेंगे merits and demerits of caste system, so that कि आपका ये जो कास्ट वाला सीन है, टॉपिक है, ये खत्म हो जाए। क्लियर है? तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहला देखो ये है वो merits of caste system, ठीक है। ये मैंने पॉइंट्स में लिखा है, अभी फर्दर इसको एलेबोरेट करूंगा, एक्सप्लेन करूंगा ताकि आपको एक एक पॉइंट बहुत अच्छे से समझ आ जाए। तो सबसे पहले अगर हम देखें कि क्वेश्चन जो है वो एग्जाम में किस तरह से पूछा जाता है, मेरिट्स या डीमेरिट में से क्वेश्चन किस तरह से पूछा पूछा जाएगा, तो डायरेक्टली क्वेश्चन इस तरह से पूछा जाएगा कि बताइए which of the following और the which of the following is the merit of caste system, ठीक है। मतलब what is the what is the merit, uh, what is the following merit of caste system, मतलब नी, नीचे दिए गए ऑप्शन में से कौन सा मेरिट है क्लास सिस्टम का। तो इनमें से अगर कोई भी आपको वहां पे दिखता है तो आप आंखें बंद करके उसको क्लिक करोगे, टिक करोगे और आपका एक नंबर डन, ठीक है। क्लियर है, समझ आएगी किस तरह के क्वेश्चन आ सकता है एग्जाम में। चलिए मैं लिख भी देता हूँ, जैसे फॉर एग्जाम्पल लिखा होगा what is the what is the following merit of caste system, ठीक है। इस तरह का क्वेश्चन जो है वो आपको पूछा जाएगा एग्जाम में। तो नीचे दिए गए में से कोई भी अगर ऑप्शन में दिखा तो उसको आंखें बंद करके टिक करते हैं, वो उसका आंसर होगा। क्लियर है? तो चलिए अब हम स्टार्ट करते हैं और एक्सप्लेन करते हैं वन बाय वन कि हम लोगों ने जो भी चीजें पढ़नी है, ठीक है। सो पहला जो हमारा मेरिट है that is spirit of corporation, मतलब स्पिरिट वो भावना, स्पिरिट होती है भावना, कॉर्पोरेशन होता है कि एक दूसरे के साथ सहयोग करना, ठीक है। अब आ, कश्मीरी में हम बोलेंगे कि एक दूसरे का साथ देना, ठीक है। वो जो एक दूसरे का साथ देने की स्पिरिट होती है ना वो caste system में देखी जाती है। अब मैं इसको फर्दर एक्सप्लेन करूंगा, don't worry, यहीं पे अगर मैंने बता दिया फिर आपको आगे मजा नहीं आएगा। नेक्स्ट है डिफाइंड इकोनॉमिक परस्यूट। परस्यूट का मतलब होता है व्यापार बोल सकते हो, ट्रेड बोल सकते हो, ठीक है। तो मतलब हर एक बंदे का अपना इकोनॉमिक मतलब पैसा कमाने का अपना एक डेफिनेट ऑक्यूपेशन होता है, व्यापार होता है, ठीक है, जो वो परस्यू करता है। वैसे परस्यू का अगर मतलब देखा जाए तो परस्यू का मतलब गोल भी होता है, एम भी होता है, ठीक है। तो इन शॉर्ट यहाँ पे इकोनॉमिक की बात करी जा रही है कि हर एक कास्ट का अपना एक अलग व्यवसाय होता है, ट्रेड होता है, ओके, जो वो परस्यू करता है।
नेक्स्ट जो है that is racial purity. Racial जो है, रेस का मतलब होता है जात, प्रजातियां जो बोलते हैं ना जिनको, ठीक है, उसको बोला जाता है रेस। ह्यूमन रेस मतलब ह्यूमन जातियां, जातियां, प्रजातियां, ये जो वर्ड है रेस का ये मतलब होता है। तो मतलब रेशियल प्योरिटी इसमें होती है, कैसे होती है एक्सप्लेन करेंगे, आपको बताएंगे, ठीक है। अगला जो है that is influence intellectual makeup, ठीक है जी, मतलब इंटेलेक्चुअल मेकअप को ये इन्फ्लुएंस करता है, ठीक है, प्रभाव करता है। नेक्स्ट है इंटीग्रेशन ऑफ द कंट्री, मतलब caste system की वजह से कंट्री में इंटीग्रेशन जो है, मतलब एकजुटता जो है, इंटीग्रेट का मतलब होता है इकट्ठा होना, ठीक है, एकजुटता होना, ठीक है, ये इंटीग्रेशन का मतलब होता है। नेक्स्ट जो है that is provide for various function, मतलब इस caste system में वेरियस फंक्शन जो प्रोवाइड किए जाते हैं, मतलब in short division of labours यहाँ पे होता है। उसके बाद यहाँ पे लिखा है कल्चर डिफ्यूजन, डिफ्यूजन का मतलब होता है प्रसार, ठीक है, स्प्रेड करना, ठीक है। तो मतलब हर बंदे का जो भी अलग-अलग, जो भी कल्चर्स हैं होते हैं कास्ट में, वो उन उनको कल्चर को फैलाते हैं अपनी जनरेशन टू जनरेशन, प्लस मतलब उनको प्रिजर्व कर पे, करके भी रखते हैं। तो ये सारे के सारे मेरिट्स आते हैं आपके caste system के। अब मैं आपको इसको वन बाय वन जो है वो एक्सप्लेन करते चलता हूँ, सो that कि आपको सारी एक एक पॉइंट का क्लियरली मतलब पता लग जाए, ठीक है। तो पहला जो हमारा मेरिट है that is spirit of corporation, ठीक है, ठीक है, कॉर्पोरेशन, सॉरी कॉर्पोरेशन नहीं है, सॉरी कॉर्पोरेशन नहीं है, ये कॉपरेशन है, ओके। तो दैट इज स्पिरिट का मतलब होता है, स्पिरिट का मतलब होता है भावना, ठीक है, और कॉपरेशन का मतलब होता है आ, आपसी वो जो होता है मेल मिलाप, उस टाइप की जो फीलिंग्स होती है, that's known as what, spirit of cooperation. तो क्या लिखा है कि caste system जो है वो प्रमोट करता है सेंस ऑफ सॉलिडिटी। सॉलिडिटी का मतलब होता है एकजुटता, ठीक है, एकता को बोला जाता है ये, ठीक है, एकता को बोला जाता है। And cooperation within caste system, मतलब ये जो caste system है ये प्रमोट करता है सेंस ऑफ सॉलिडिटी, एकता और कॉपरेशन को within caste, within caste group. जैसे फॉर एग्जांपल मैं किसी कास्ट से बिलोंग करता हूँ और आप में से भी कोई सेम उस कास्ट से बिलोंग करता है, तो कहीं ना कहीं कास्ट को लेके, चाहे मैं उसको जानता हूँ या नहीं जानता हूँ, एक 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 कॉपरेशन की, मतलब उसको जब भी मेरी जरूरत पड़ेगी मैं कहीं ना कहीं उसको फेवर करूंगा, ठीक है। और अगर कहीं मैं उसको जानूं या ना जानूं, लेकिन फिर भी हमारे अंदर ना एक स्पेशल वो एकजुटता होगी कि ये बंदा मुझे बोले कि हाँ मुझे ये जरूरत है तो मैं करूंगा कहीं ना कहीं बिना किसी चीज को सोचे, ठीक है। तो ये इस तरह की जो सेंस होती है वो caste system में देखी जाती है, ठीक है। तो वहीं पे लिखा है कि जो मेंबर्स होते हैं वो अक्सर सपोर्ट करते हैं या असिस्ट करते हैं लोगों को, मतलब अपने कास्ट के लोगों को, कहीं चाहे वो सोशली कोई काम हो, इकोनॉमिकली हो या रिलीजियस एक्टिविटीज में हो, क्लियर है। देन उसके बाद बोला कि ये जो कॉपरेशन है ये कंट्रीब्यूट करता है कम्युनिटी कोहेसिवनेस के लिए, मतलब कम्युनिटी में एकता को बढ़ाने के लिए ये जो कॉपरेशन है, आप एक दूसरे के लिए जो मिलाप है, ठीक है, वो कम्युनिटी की एकता को बढ़ाने के लिए कंट्रीब्यूट करता है। और साथ ही में अगर हम बात करें तो कलेक्टिव वेलबींग के लिए भी हेल्प करता है। कलेक्टिव वेलबींग मतलब एक दूसरे को जब भी किसी को मदद हो तो मतलब किसी बंदे को अगर सपोज किसी चीज की मदद हो तो सभी लोग एक साथ मिलके उस बंदे की हेल्प कर सकें, ठीक है। तो ये हमने पढ़ा किसमें, स्पिरिट ऑफ कॉपरेशन में। अब इसकी एग्जांपल मैं आपको देता हूँ। जैसे लिखा है कि कोई मेंबर है किसी पर्टिकुलर कास्ट का, ठीक है, तो वो क्या करता है, एक दूसरे के साथ मिलके कोई फेस्टिवल्स ऑर्गेनाइज कर रहे हैं या कोई आ, किसी की मदद के टाइम पे किसी को कोई प्रॉब्लम है तो उस प्रॉब्लम के टाइम पे उसकी मदद करते हैं एक दूसरे के साथ कोलैबोरेशन करके, ठीक है। तो इन शॉर्ट इस पूरे के पूरे पॉइंट में हमने सिर्फ ये बात पढ़ी कि caste system जो है उसकी वजह से क्या होता है, एक कॉपरेशन और सॉलिडिटी मतलब एकता जो है वो पैदा होती है peoples with in caste group. और जब भी कभी किसी को ज़रूरत पड़ती है, ठीक है, मेंबर मतलब within the member of same caste, तो वहां पे सारे ग्रुप के उस कास्ट के सभी लोग मिलके उनकी हेल्प करते हैं, ठीक है। तो इस तरह से जो पहला मेरिट है that's a spirit of cooperation, ठीक है। हमने इसकी एग्जांपल भी करी और मुझे उम्मीद है कि आपको समझ में आया होगा, ठीक है। नेक्स्ट जो है that is defined economic pursuits, ठीक है। परस्यूट्स का मतलब क्या होता है, आप लोग ऐसा समझ सकते हो, काम काज ले लो, ठीक है। व्यवसाय का मतलब होता है काम काज। तो मतलब कि caste system में एक डिफाइन मतलब पहले से ही पता होता है इस कास्ट में ये बंदा पैदा हुआ है, तो उसी कास्ट के हिसाब से उसको जो काम है वो दिया जाता है। तो वही चीजें लिखिए कि ट्रेडिशनली अगर हम बात करें तो जितने भी कास्ट कास्ट होती हैं उनका एक स्पेसिफिक ऑक्यूपेशन जो है वो एसोसिएट होता है उससे, ठीक है। मतलब कोई भी कास्ट होगी उसके साथ ऑलरेडी एक काम जो है ऑक्यूपेशन जो है वो एसोसिएट होता है। और ये जो डिवीजन ऑफ लेबर है ये कास्ट के ऊपर डिपेंड करती है, और जिस वजह से जो का, ये जो काम है, ठीक है, ये क्लियरली मतलब इसके लेके क्लैरिटी होती है कि ये बंदा अगर इस फैमिली में पैदा हुआ तो यही काम करेगा, एंड ठीक है। और जिस वजह से आ, क्या बोलते हैं इसको, इंश्योर किया जाता है कि डिफरेंट डिफरेंट जो भी फंक्शन है सोसाइटी के वो फुलफिल किए जाए। देखो अब बेसिकली ना आपको एक चीज बताता हूँ मैं, ये जो caste system वाला जो सीन था ना, ठीक है, अब इसमें जो भी आ, मतलब फंक्शंस इसमें ऑक्यूपेशंस जो भी एड ऑन करेंगे इस caste system में, वो ऑक्यूपेशंस इस तरह से एड ऑन करेंगे कि सोसाइटी का जो भी फंक्शंस होते हैं वो आराम से फुलफिल हो जाए। क्लियर है? मतलब हर सोसाइटी को आंखें बंद करके काम नहीं दिया गया, हर सोसाइटी में कास्ट के हायरार्की के बेसिस पे, मतलब हाई कास्ट लो कास्ट के बेसिस पे जितने भी लोगों को काम दिया गया वो इस तरह से दिया गया कि सोसाइटी का जो फंक्शन है वो आराम से होता चला जाए। तो वही यहाँ पे लिखा हुआ है कि caste system में ऑलरेडी डिफाइंड इकोनॉमिक परस्यूट होता है। मतलब जैसे मतलब ऑलरेडी बंदे को पता होता है कि मुझे क्या करना है, इकोनॉमिक पॉइंट ऑफ व्यू मतलब पैसा कमाने के लिए मुझे क्या काम करना है, ठीक है, मुझे क्या परस्यू करना है, ठीक है। वही इस तीन वर्ड में वही लिखा हुआ है, डिफाइन इकोनॉमिक परस्यू। परस्यू का मतलब कि मुझे क्या, मेरा क्या मतलब गोल है या मेरा क्या ट्रेड, मतलब यहाँ ये जो परस्यू का मतलब होता है ना, ये इसको ट्रेड भी बोला जा, जाता है, कामकाज भी बोल सकते हैं, और परस्यू का मतलब वैसे होता है गोल या एम को भी बोलते हैं, ठीक है। लेकिन इस पर्टिकुलर जो लाइन है इसमें इसका जो परस्यू का मतलब होता है, परस्यूट्स का मतलब है that is कामकाज। तो मतलब caste system में एक डिफाइन पता होता है कि क्या कामकाज इस बंदे ने करना है। तो वही चीज लिखी है कि हर एक caste system में ट्रेडिशनल तौर पे अगर हम देखें तो ट्रेडिशनली एक ऑक्यूपेशन जो है वो उसके साथ ऑलरेडी एसोसिएट होता है, मिला हुआ होता है, और ये जो डिवीजन ऑफ लेबर होती है ये कास्ट के ऊपर बेस करती है। और कास्ट मतलब जिस कास्ट में बंदा पैदा हुआ उसको क्लियर पता है मुझे क्या काम करना है, ठीक है, मुझे क्या इकोनॉमिक परस्यूट करना है, और जिस वजह से क्या होता है कि सोसाइटी में जो भी इंपॉर्टेंट फंक्शंस हैं वो फुलफिल किए जाएं, ठीक है। वही नेक्स्ट अगर बढ़ते हैं एग्जाम्पल पे, एग्जाम्पल में लिखा है कि जो ब्राह्मण्स होते हैं वो ट्रेडिशनली क्या करते हैं, वो सबसे ज्यादा हाई पोजीशन हेल्ड करते हैं ना, ठीक है, मतलब रिलीजियसली और इंटेलेक्चुअली वो काम कामकाज करते हैं। तो मतलब ब्राह्मण्स का क्या काम होता है कि जो भी रिलीजन को लेके या इंटेलिजेंस, इंटेलिजेंस मतलब इंटेलेक्चुअल मतलब जैसे ये पढ़ाना पढ़ाना जो होता है, तो ये जो काम होता था डेफिनेट होता था कि ब्राह्मण जो है ये काम करेंगे। उसी तरह से जो वैश्य कास्ट के लोग होते थे उनका मेन होता था कि वो बिजनेस ट्रेड में एंगेज होंगे, और वहीं पे जो शूद्राज लोग होते थे उनका मेन पता होता था कि इन लोगों ने लेबर का काम करना है। क्लियर है? चलिए अब हम बढ़ते हैं नेक्स्ट की तरफ। नेक्स्ट जो है that is racial purity. Racial मतलब जातियां, और जातियों में प्योरिटी किस तरह से देखिए यहाँ पे लिखा है कि caste system की अगर हम बात करें इसके ट्रेडिशनल फॉर्म में, तो इसमें बेसिकली स्ट्रिक्ट एंडोगेमी पैटर्न को फॉलो किया जाता था, ठीक है, मेंटेन किया जाता था। एंडोगेमी मतलब, एंडोगेमी मतलब marriage with in same caste, ठीक है, to preserve the purity of each caste blood line, ठीक है। अब आपको समझ आया होगा, अब थोड़ा क्लियर हुआ होगा। देखो मैंने रेशियल प्योरिटी में आप लोगों को रेशियल प्योरिटी का मतलब क्या है सुनो। देखो एक इंसान जो है पैदा हुआ, ठीक है, अब हर एक इंसान पैदा हुआ किसके लिए, अपने वंश को बढ़ाने के लिए, ठीक है। तो अच्छा ये caste system में अब ये रेशियल प्योरिटी कैसे है सुनिए। जैसे सपोज करो इसमें caste system में ट्रेडिशनली किस पैटर्न को फॉलो किया जाता था, एंडोगेमी मैरिज को पैटर्न को फॉलो किया जाता था। मतलब जो भी शादियां होती थी वो विद इन कास्ट ग्रुप के अंदर ही होती थी। जैसे फॉर एग्जांपल मैं किसी इस कास्ट का बंदा हूं, किसी कोई कास्ट का बंदा हूं, तो मेरी शादी भी उसी सेम कास्ट में होगी जिस कास्ट का मैं हूं, ठीक है। तो इसमें क्या होता है कि जो मैं, मेरे ट्रेडिशंस हैं, जो मैं चीजें फॉलो कर रहा हूँ, जो मेरा माइंडसेट है, जो मुझे सिखाया गया बचपन से, उसी तरह से उस लड़की को सेम उस तरह से सिखाया गया होगा, ठीक है। तो मतलब कि वहां पे जब सेम शादी होती है तो वो प्योरिटी रहती है रेस में, मतलब हमारी जो भी जाति है उस जाति में वो प्योरिटी रहती है, बस वही इस पॉइंट में बोला गया है, ठीक है।
कि जो मेरिट है दैट इज रेशियल प्योरिटी, मतलब वो जातियों में प्योरिटी रहती है। क्यों? क्योंकि आपस में ही एंडोगेमी मैरिजेस होती है, जिस वजह से जो भी आ, मतलब सोसाइटी कास्ट में आ, जो चीज़ें सेम फॉलो होती आ रही है वो वैसे ही क्लीन और प्योर रहती हैं। ओके, क्लियर है? नेक्स्ट जो है कि the this emphasize on racial purity believe to maintain the social order and prevent culture dilution, ठीक है। मतलब कि अब इस रेशियल प्योरिटी को अगर हम देखें, ठीक है, किस चीज पे एम्फसाइज करता है रेशियल प्योरिटी, किस चीज को एम्फसाइज करता है? एम्फसाइज होता है इफेक्ट करता है, ठीक है, या जोर देना, सॉरी इफेक्ट करना नहीं होता, मतलब जोर देना, एम्फसाइज का मतलब होता है जोर देना। अच्छा, ये जो रेशियल प्योरिटी है ये किस चीज पे जोर देता है? To maintain social order and preserve culture dilution, ठीक है, ओ सॉरी प्रिवेंट कल्चरल डिल्यूशन, मतलब कि सोशल ऑर्डर को मेंटेन करने में और कल्चर डिल्यूशन, डिल्यूशन होता है जैसे फॉर एग्जांपल मैं किसी और जात का हूँ, मेरी मेरी वाइफ जो है वो किसी और जात से है, तो मतलब डिफरेंट डिफरेंट जब कल्चर्स मिलते हैं तो उसमें एक अलग चीज निकल के आती है, मतलब ना वो मेरी जात का कुछ रहेगा ना उसकी जात का रहेगा। तो इस तरह की चीजों को प्रिवेंट करने के लिए, मतलब सेम रेशियल प्योरिटी को प्रिवेंट करने के लिए, ठीक है, तो ये जो सेम कास्ट में मैरिजेस होती थी। अब नेक्स्ट जो मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज यहाँ लिखी है, maintain of social order. Social order, ये मैं आपको एक पर्टिकुलर पूरा एक आ, मतलब जितने भी इंपॉर्टेंट टर्म्स है ना, सोशल ऑर्डर हो गया या गेमिन्सक्रॉफ्ट हो गया या गेलिन्स, मतलब जो भी आपको लोगों को कोई प्रॉब्लम्स आ रही है, ये मैं प्योरली एक अलग एक वीडियो बना के इंपॉर्टेंट टर्म्स आप लोगों को एक्सप्लेन करूंगा। लेकिन अभी के लिए अगर मैं बात करूं सोशल ऑर्डर किसको बोला जाता है, सोशल का मतलब सोसाइटी, ऑर्डर का मतलब जो भी आ, मतलब इस तरह के ऑर्डर देने की सोसाइटी में सब चीजें, लोगों का जो बिहेवियर है वो रेगुलेट शेप में रहे, ठीक है। जैसे फॉर एग्जांपल सोसाइटी में ऑलरेडी अच्छे लोग हैं तो बुरे भी हैं, तो वो जो बुरे लोग हैं वो किसी की सुनते नहीं है। अब वो प्रॉपर तरीके से उनको मेंटेन करना, उनके बिहेवियर को मेंटेन करने के लिए कुछ ऐसे रूल्स रेगुलेशंस बनाए होते हैं, तो उन्हीं रूल्स रेगुलेशन के जो प्रोसेस, उस बनाने के प्रोसेस जो होता है जिसके थ्रू इंसान के बिहेवियर को कंट्रोल किया जाता है, तो उसको उसी को बोला जाता है सोशल कंट्रोल। अब सोशल कंट्रोल बेसिकली दो टाइप से होता है, एक फॉर्मल होता है, एक इनफॉर्मल होता है। और फॉर्मल में हम लोग बात करते हैं डायरेक्ट, ये कानून हो गया, रूल्स हो गया जो हमारी पॉलिटिकल या गवर्नमेंट वगैरह बनाती है। और इनफॉर्मल में हो गया जो सोसाइटी में जैसे किसी की बेइज्जती कर देना, किसी की मत वो कर देना, तो ये सोशल ऑर्डर के अंदर हम लोग पढ़ेंगे, मैं आपको पढ़ाऊंगा एक्सटर्नल, ठीक है। अभी तक के लिए आप सिर्फ सोशल ऑर्डर इस तरह से समझिए कि सोसाइटी में ए, मतलब एक पूरा अच्छे तरीके से माहौल बना के रखना, उस मेंटेन करके रखना, यही इस रेशियल प्योरिटी का मेन मकसद होता है, ठीक है, क्लियर है। अब मैं आप लोगों को इस रेशियल प्योरिटी को फिर से एक्सप्लेन करता हूं सो that कि आपको और अच्छे से क्लियर क्लियरली समझ आए। मैंने आप लोगों को थर्ड पॉइंट जो मेरिट था वो बताया, दैट इज रेशियल प्योरिटी। रेस का मतलब होता है जात, ठीक है, रेशियल प्योरिटी मतलब जात में वो प्योरिटी कंटिन्यू रहना, ठीक है। अब वो कैसे होती है सुनिए। अब इसमें इन्होंने कहा कि caste system में ट्रेडिशनली क्या होता था कि सेम कास्ट में ही मैरिज होती थी, एंडोगेमी मैरिजेस होती थी। अब उसमें क्या होता था कि सेम जात की लड़की सेम जात का लड़का, तो मतलब वही आ, जो भी रेस उनकी, जो भी जात है उनकी, उसमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं आती थी। तो मतलब वो चीज़ क्या है, वो जात जो है वो प्योर रहती थी। क्लियर है? तो इसीलिए बोला जाता है रेशियल प्योरिटी। रेशियल प्योरिटी जो है वो भी एक मेरिट है किसका, caste system का। अब ये जो रेशियल प्योरिटी है ये क्यों बनाई गई, इस ये किस चीज़ पे जोर देती है? पहला तो सोशल कंट्रोल को मेंटेन करने के लिए, और दूसरा अपने अपने कल्चर को प्रिवेंट करने करती है, ठीक है। ये दो मेन चीजें होती है किसकी, कल्चर सॉरी रेशियल प्योरिटी की। क्लियर है? मुझे उम्मीद है कि आप समझ आया होगा। अब एग्जाम्पल के तौर पे यहाँ पे बताया कि marriage someone from different caste was generally क्या बोलते हैं इसको, मतलब उसकी मनाही की जाती थी, फ्रंट अपॉन किया जाता था, इंटर कास्ट मैरिजेस को डिस्करेज किया जाता था, even prohibited to preserve caste boundaries, ठीक है। मतलब ये कि पुराने टाइम पे अगर बात करें तो आप अपनी कास्ट के बाहर शादी नहीं कर सकते, वो मनाही थी उस चीज़ के ऊपर। क्यों मनाही थी? ताकि आपकी जो भी कास्ट है आप उसकी बाउंड्री को प्रिवेंट कर सको। क्लियर है? नेक्स्ट जो है दैट is, अगला जो मेरिट है that is influence intellectual makeup, ठीक है। इन्फ्लुएंस इंटेलेक्चुअल मेकअप, इसमें क्या है चलिए मैं बताता हूँ, फिर आपको क्लियरली समझ आएगा। इसमें लिखा है कि जो भी each caste traditionally has its own set of knowledge, custom and ritual which contribute to the intellectual diversity of society. मतलब कि अगर हम बात देखें caste system में, ठीक है, caste system में हर एक कास्ट का अपना एक सेट ऑफ नॉलेज है, ठीक है, सेट ऑफ नॉलेज है, हर किसी का अपने कस्टम्स हैं, अपने रिचुअल्स हैं, ठीक है। अब मैं आपको एक चीज बताऊं, कस्टम रिचुअल्स के अलग-अलग से भाई आपको वर्ड मीनिंग ढूंढने की जरूरत नहीं है, सिर्फ इतना समझ लेना कि हर एक इंसान के किसी भी चीज को करने के तरीके, किसी भी चीज को मनाने के तरीके, करने के तरीके, मतलब जैसे आप लोग हवन करते हैं ना फॉर एग्जाम्पल, तो आप हिंदुओं में देखोगे हवन करने के तरीके भी कम से कम सौ हैं, है कि नहीं है? तो वही तरीके हैं, है तो हिंदू हैं, लेकिन वो जो उनके रिचुअल्स हैं, रीति रिवाज जो हैं उनके, वो अलग अलग है। अब जैसे शादियां होती हैं भाई, शादियां सभी हिंदुओं की सेम ही होती हैं, लेकिन वो जो पैटर्न होता है, ठीक है, मतलब वो जो कल्चर या कोई जो भी रिचुअल्स होते हैं, रिचुअल रीति रिवाज हो गया, ठीक है, मतलब वो जो करने के जो तरीके होते हैं वो डिफरेंट डिफरेंट होते हैं, इसलिए इन चीजों को लेके कंफ्यूज मत होना, ठीक है। तो मतलब कस्टम्स होते हैं, कस्टम बेसिकली उनको बोला जाता है। कस्टम हो गया आप लोगों के रिवाज, ठीक है, मतलब जो भी जिस तरह का भी रिवाज चल रहा है ना, ट्रेंड जिसे बोलते हैं आप लोग, और रिचुअल्स होते हैं दैट इज धार्मिक संस्कार, ठीक है, मतलब जो भी हमारे धर्म में जो भी चीजें जिस तरह से संस्कार दिए हुए हैं, जिस तरह से चीजें सेट करी हैं, उनको बोला जाता है रिचुअल्स, ठीक है। और ये सारी चीजें मिलके क्या करती हैं, ये सारी चीजें मिलके कंट्रीब्यूट करते हैं एक इंटेलेक्चुअल, ठीक है, intellectual diversity of society. Diversity क्या, डाइवर्स, डाइवर्सिटी क्या होता है, डाइवर्सिटी वर्ड जो है वो डाइवर्स वर्ड से जुड़ा हुआ है, मतलब अलग अलग चीजें जब मिलके एक इंटेलेक्चुअलिटी में कन्वर्ट होती हैं तो उसको आ, बोला जाता है, ठीक है। अच्छा, ये intellectual pursuit were often concentrated within specific caste, allowing for the preservation and transmission of specialist knowledge, ठीक है। मतलब ये कि जो इंटेलेक्चुअल जो परस्यूट होता है, मतलब जो इंटेलेक्चुअल परस्यूट का क्या मत-, मत-, मैंने आपको मतलब बताया था क्या, एम, ठीक है, गोल। अच्छा, इंटेलेक्चुअल का जो मेन, जो गोल होता है वो क्या होता है, ये किस चीज पे कंसंट्रेट करता है, ये बेसिकली अपनी स्पेसिफिक कास्ट के ऊपर कंसंट्रेट करेगा ताकि जो भी उनके रिचुअल्स कस्टम्स हैं उनको प्रिजर्व कर सके और उनको वो जो, अ, नॉलेज है, स्पेशलाइज्ड नॉलेज है, उसे अपनी जात के लोगों के बीच में ट्रांसमिशन कर सके, बढ़ा सके। जैसे फॉर एग्जांपल क्या लिखा है कि ब्राह्मण्स हाईएस्ट कास्ट जो थी वो ट्रेडिशनली रिस्पॉन्सिबल थी किसके लिए, studying and disseminating religious text के लिए, ओके, एंड, uh, फिलोसफी के लिए और अदर इंटेलेक्चुअल परस्यूट्स के लिए, ठीक है। मतलब अभी बेसिक हमने ये इन, आ, इन्फ्लुएंस इंटेलेक्चुअल मेकअप के बारे में क्या पढ़ा, मैं आपको एक्सप्लेन करता हूँ सिंपल वर्ड में। देखो, हम लोगों ने क्या बोला कि, आ, जितने भी ये caste system में, caste system में क्या है कि हर किसी कास्ट के अपने अपने कस्टम्स होते हैं, ठीक है, अपने अपने, अपने अपने, आ, रिचुअल्स होते हैं। तो अपने अपने caste system में जो भी रिचुअल्स हैं और जो भी कस्टम्स हैं, ये सभी चीजें मिला के एक क्या बनाती है, इंटेलेक्चुअल डाइवर्सिटी ऑफ सोसाइटी बनाती है। क्या बनाती है, इंटेलेक्चुअल, एक सेकेंड, क्या बनाती है, इंटेलेक्चुअल डाइवर्सिटी ऑफ सोसाइटी बनाती है। अब इस इंटेलेक्चुअल, अ, मतलब ये जो डाइवर्सिटी बनती है, ठीक है, अब इस इंटेलेक्चुअल का जो मेन एम होता है, जो भी हम लोग अपनी सोसाइटी में, सॉरी, अपने कस्ट, अपने कस्टम में या अपने कास्ट के अंदर जो भी हम चीजें सीखते हैं, अब हमारा नेक्स्ट काम क्या होता है कि उस चीज को एक तो हम लोग प्रिजर्व करें, ठीक है, और दूसरा हम जो हमारे बच्चे होंगे हम उनको वो चीजें, वो जो नॉलेज है, वो जो स्पेशलाइज्ड नॉलेज है जो रिलेटेड है हमारी कास्ट के थ्रू, उसे हम लोग ट्रांसमिट करें, ठीक है, ट्रांसमिशन करें, मतलब नेक्स्ट फॉरवर्ड करें, ट्रांसफर करें, ठीक है। तो इसी तरह से एग्जांपल तौर पे उन्होंने कहा है कि ब्राह्मण जो थे हाईएस्ट कास्ट के थे और इनका मेन काम क्या होता था भाई, पढ़ना पढ़ाना, फिलोसफी करना और अदर इंटेलेक्चुअल काम करना, और इसी चीज को परस्यू करते थे। क्लियर है, समझ आई? चलिए अब जो नेक्स्ट जो चीज है that is, that is integration of the country, ठीक है। अब caste system में नेक्स्ट जो मेरिट है that is integration of the country. अब कैसे है सुनिए, दिख-, लिखा है कि caste system को अगर हम देखें तो हिस्टोरिकली अगर पॉइंट ऑफ व्यू से, पर्सपेक्टिव से अगर हम देखें, आ, तो ये caste system जो है ना वो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है किसके अंदर, integrating diversity community and regions within a country. मतलब जितने भी डाइवर्स कम्युनिटीज हैं, अलग-अलग कम्युनिटीज हैं, उनको इंटीग्रेट करने में, उनको एक साथ मिलाने के लिए, आ, एक रीजन में मिलाने के लिए ये caste system बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है कंट्री में, ठीक है, विद इन कंट्री।
नेक्स्ट लिखा है it provide a framework for social organisation and culture and cultural identity. मतलब ये एक, एक फ्रेमवर्क जो है वो प्रोवाइड करता है किसके लिए, किसके लिए, social organisation and cultural identity के लिए, ठीक है। caste system एक फ्रेमवर्क, प्रॉपर एक स्ट्रक्चर जो है प्रोवाइड करता है आ, सो, ये सोशल ऑर्गेनाइजेशन और कल्चर आइडेंटिटी के लिए। अब कैसे करता है सुनो, देखिए जैसे अगर मैं बात करूं, मैं किसी कास्ट का बंदा हूं, ठीक है, अब मेरे जैसे जितने भी लोग होंगे, जितने भी कास्ट के लोग होंगे, तो वो क्या करेंगे, मिलके बनाएंगे सोशल ऑर्गेनाइजेशन या नहीं बनाएंगे। ऑर्गेनाइजेशन का क्या मतलब होता है, ऑर्गेनाइजेशन है group of people having some rules and regulations, ठीक है, हैविंग सम रूल्स रेगुलेशन या कस्टम्स या रिचुअल्स आप लोग बोल सकते हो। तो मतलब caste system जो है क्या बनाता है, एक फ्रेमवर्क। फ्रेमवर्क होता है मतलब वो सारे के सारे rules regulation that is relevant, that is related with that particular caste, ठीक है, उसके हिसाब से क्या बनाता है, सोशल ऑर्गेनाइजेशन बनाता है, एक सोशल ग्रुप बनाता है, और उसके ग्रुप के साथ साथ ही एक जो कल्चरल आइडेंटिटी प्रोवाइड करता है उन लोगों को। मतलब हर एक कास्ट के अपने कुछ कल्चर्स होंगे होंगे तो उनके जो भी कल्चर्स हैं उनको एक आइडेंटिटी भी प्रोवाइड करता है। समझ आई मैं क्या बोल रहा हूँ, ठीक है। तो नेक्स्ट इन्होंने क्या बोला है एग्जाम्पल के तौर पे कि इंडिया में caste system जो है ना वो हेल्प करता हुआ आ रहा है किस पॉइंट ऑफ व्यू से, various religion, linguistic and ethnic group को इंटीग्रेट करने के लिए। मतलब डिफरेंट डिफरेंट जो लोग रीजन रीजनल हैं या अलग अलग लिंग्विस्टिक हैं, कोई अलग अलग एथनिक ग्रुप हैं, उनको मिलाने में हेल्प करता आ रहा है caste system, ठीक है, किसके through, through a shared social structure, rituals and custom के बेसिस पे, ठीक है, क्लियर है। चलिए अगला जो आ, हमारा पॉइंट है that is provide for various functions division of labours, ठीक है। तो ये हमारा नेक्स्ट मेरिट है caste system का। इसमें क्या लिखा है, इसमें लिखा है कि प्रॉपर एक डिवीजन ऑफ लेबर जो है वो प्रोवाइड किया जाता है, मतलब लोगों को पता होता है मेरा क्या फंक्शन है, ठीक है, इस caste system में। तो वही लिखा है कि caste system में, caste system जो है वो फैसिलिटेट करता है किसको, डिवीजन ऑफ लेबर को। फैसिलिटेट का मतलब होता है आ, देना, ठीक है। तो मतलब ये कि caste system है ना वो एक डिवीजन ऑफ लेबर ऑलरेडी एक बंदे को दे देता है। कैसे देता है सुनिए, यहाँ पे लिखा है कि डिफरेंट ऑक्यूपेशंस एंड फंक्शन जो है ना सोसाइटी के फुलफिल करने के लिए एक स्पेशलाइजेशन जो है इंडिविजुअल्स पे, मतलब एक specialisation allowed individual to focus on specific skills and task. सुनो अब इसमें क्या लिखा है कि सोसाइटी में, ठीक है, सोसाइटी में सोसाइटी के फंक्शंस को फुलफिल करने के लिए ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि इंडिविजुअल जो है वो किसी स्पेसिफिक स्किल या टास्क पे काम करे, ठीक है। अब इसीलिए इसीलिए caste system में ऑलरेडी हर एक कास्ट के साथ एक अलग से एक ठप्पा लगा दिया जाता है काम का, ताकि डिफरेंट डिफरेंट जो लोग कास्ट के जो बंदे हैं अपने कास्ट के हिसाब से वो काम करें, ताकि सोसाइटी में जो भी फंक्शन है वो आराम से हो सके। क्लियर है?
ठीक है, डन। चलिए एक बार फिर से इसको रिवाइज करते हैं, एक बार फिर से मैं आपको बताता हूँ कि क्या लिखा है। लिखा है कि caste system जो है वो फैसिलिटेट करता है डिवीजन ऑफ लेबर्स को, ठीक है। मतलब caste system जो है वो देता है क्या, डिवीजन ऑफ लेबर्स प्रोवाइड करता है। अब इसमें क्या होता है कि इसमें ये लोग इंश्योर करते हैं कि डिफरेंट डिफरेंट जो ऑक्यूपेशंस हैं, फंक्शन जो हैं, जो जरूरी हैं किसके लिए, सोसाइटी के लिए, उसको फुलफिल करने के लिए, तो उस तरह के जितने भी ऑक्यूपेशन या जितने भी काम्स होते हैं, जितने भी डिवीजन ऑफ लेबर्स होती हैं, वो ऑलरेडी एसोसिएट होती है इस caste system में, ठीक है। और ये जो स्पेशलाइजेशन होती है ये अलाउ करते हैं इंडिविजुअल्स को किसी फोकस करने के लिए, किस पे, किसी स्पेसिफिक स्किल या टास्क के ऊपर फोकस करने के लिए। जैसे फॉर एग्जांपल इन्होंने लिखा है कि caste system जो है वो इंश्योर करता है कि एसेंशियल टास्क जैसे फार्मिंग हो गया, ट्रेड, एडमिनिस्ट्रेशन या आर्टिजन वर्क हो गया, वो डिफरेंट डिफरेंट कास्ट को एलोकेट किया जाए ताकि जो ओवरऑल फंक्शनिंग है सोसाइटी की वो स्मूथली चल सके, ठीक है। अब सुनिए भाई, मैं आपको फिर से इस चीज को एक्सप्लेन करता हूँ, अगर आपको समझ नहीं आया फिर से मैं आपको इजी वे में समझाता हूँ इसमें क्या है। इसमें सिंपल तौर पे लिखा है कि ये जो आ, क्या बोलते हैं मेन पॉइंट है ना कि various function provides for various function, इसमें क्या लिखा है कि caste system में ना ऑलरेडी आप सभी लोग जानते हैं caste system में ऑलरेडी ऑक्यूपेशन थ्योरी में हमने पढ़ा था कि कामकाज पे बेसिस पे caste system का ओरिजिन हुआ, मतलब जो काम करते हो आपकी वही कास्ट बन गई, सुना था ना आप लोगों ने, हमने पढ़ा भी था। अब यहाँ पे इस पॉइंट ऑफ व्यू में क्या लिखा है कि caste system में क्या होता है, caste system जो है वो फैसिलिटेट करता है किसको, डिवीजन ऑफ लेबर को। फैसिलिटेट का क्या मतलब होता है, मतलब देना, प्रदान करना या प्रोवाइड करना, ठीक है। डिवीजन ऑफ लेबर जो है वो देता है। अब इसमें क्या लिखा है, अब क्या बोला गया है कि देखो सोसाइटी जो है वो तो डिफरेंट डिफरेंट कास्ट में डिवाइड है और हर एक कास्ट का अपना अपना काम है, और देखिए इन्होंने काम भी इस तरह से सबको बांटा हुआ है कि पूरे सोसाइटी का जो भी ओवरऑल फंक्शनिंग है वो आराम से चल पड़े। जैसे इनको पता है सोसाइटी में मेन क्या होता है, मेन होता है फार्मिंग, ठीक है, जो लोग खेती बाड़ी कर रहे हैं, ट्रेड कर रहे हैं, व्यापार कर रहे हैं, एडमिनिस्ट्रेशन जो कर रहे हैं, आर्टिजन जो वर्क कर रहे हैं, ठीक है। तो उन्होंने क्या करा, ये सारे के सारे काम जो है ना वो डिफरेंट डिफरेंट कैटेगरी के लोगों, कैटेगरी सॉरी caste system के साथ ऐड कर दिए, ताकि जो जिस कैटेगरी कास्ट में पैदा होगा वो वैसे ही काम करेगा और सभी काम एक साथ होंगे, तो सोसाइटी में जो सोसाइटी की फंक्शनिंग के लिए जो भी इंपॉर्टेंट चीजें हैं वो ऑटोमेटिकली काम करेंगी, ठीक है। जैसे फार्मिंग के लिए क्या हो गया, जो लोग खेती बाड़ी वगैरह करते थे, ठीक है, शूद्रास ही मैक्सिमम करते थे, शूद्रास तो नहीं आएंगे वैसे इसमें, ये फार्मिंग के लिए कोई अलग कैटेगरी नहीं है, बट ये जो देखो जो ट्रेड करते थे, ट्रेड के लिए तो जाहिर सी बात है वैश्य लोग जो थे वो करते थे, एडमिनिस्ट्रेशन जो थे वो ब्राह्मण लोग बैठते थे हेड पे, ठीक है। अब नेक्स्ट जो जितने भी काम होते थे, ये आर्टिज्म वर्क हो गया, फार्मर्स या कोई भी अलग काम हो गया, तो उनसे इनसे नीचे जो शूद्रास आते थे वो लोग करते थे। तो मतलब इन शॉर्ट कि पूरे caste system के साथ इस तरह से काम काज को सेट कर दिया कि सोसाइटी में सोसाइटी के जो फंक्शन है वो आराम से होते चले जाए, ठीक है। कोई डाउट?
नहीं, ठीक है। चलिए अब नेक्स्ट बढ़ते हैं। नेक्स्ट जो हमारा मेरिट्स है दैट इज कल्चरल डिफ्यूजन, ठीक है। कल्चरल डिफ्यूजन में क्या है कि कास्ट डिफ्यूजन का क्या मतलब होता है? डिफ्यूजन का मतलब होता है स्प्रेड करना, ठीक है, प्रचार करना। तो अब caste system में कल्चर कैसे स्प्रेड होता है, सुनिए। अब ये क्यों मतलब मेरिट है caste system, caste system का, सुनिए। देखा है कि caste system में अपने कल्चरल को प्रिजर्व करके, अपने डिस्टिंक्ट कल्चरल प्रैक्टिसेस को प्रिजर्व करके विद इन caste system ये क्या कंट्रीब्यूट करता है? Contribute to diffusion and and preservation of diverse regional and local customs, ठीक है। तो मतलब इन शॉर्ट क्या लिखा है यहाँ पे कि caste system में जो भी डिफरेंट डिफरेंट कल्चर्स होते हैं, जो भी डिफरेंट डिफरेंट कल्चरल प्रैक्टिसेस होती हैं अपने अपनी कास्ट के अंदर, जैसे मैं किसी कास्ट से हूँ तो मेरी कास्ट में जो भी डिफरेंट डिफरेंट कल्चरल प्रैक्टिसेस होंगी तो मैं सबसे पहले तो उसको प्रिजर्व करूंगा। दूसरा I will try to diffuse, ठीक है, मतलब उसको स्प्रेड करने की कोशिश करूंगा अपनी कास्ट में जो मेरे अलग अलग जगहों पर रहते हैं लोग उनके साथ, सो that कि हमारी जो भी आ, जो भी कस्टम्स हैं हमारे, ठीक है, और वो सारे के सारे कस्टम जो हैं, एक तो वो बढ़े भी, स्प्रेड भी हों, और दूसरा वो प्रिजर्व भी रहें, ठीक है। जैसे फॉर एग्जांपल लिखा है कि different caste in in India have its own unique culture practice, मतलब जितने भी डिफरेंट डिफरेंट कास्ट हैं उन सबका अपने अपने डिफरेंट अपने अपने कल्चर प्रैक्टिस हैं, यूनिक कल्चर प्रैक्टिसेस हैं। जैसे हर कोई इंसान अलग अलग तरह की बोलियां बोलता है, क्यूशन का मतलब होता है खाना, ठीक है, भोजन। तो हर एक तरह के लोगों का, डिफरेंट डिफरेंट जगहों के लोगों का या कास्ट के लोगों का अलग अलग तरह से खान पान होता है। उसके बाद आर्ट हो गया, म्यूजिक हो गया, सेलिब्रेशन हो गया। तो ये सारी के सारी जो चीज़ें मिलके क्या बनती हैं, एक कल्चरल, एक एनरिच्ड कल्चरल, मतलब एक बहुत ही बहुमूल्य कल्चरल फैब्रिक जो है वो बनता है हमारे इंडिया का, ठीक है। क्लियर है? ठीक है। अब मैं फिर से इसको एक बार एक्सप्लेन कर देता हूँ, कल्चरल डिफ्यूजन का मतलब क्या है। कल्चरल डिफ्यूजन का मतलब ये कि अपने कल्चर को, अपने कल्चर का प्रसार करना, अपने कल्चर को स्प्रेड करना। तो मैंने आप लोगों को यहाँ पे जो बताया ना कि प्रसार करना, स्प्रेड करना विद इन सोसाइटी या विद इन caste system, इसमें विद इन भी आएगा और बाहर भी आएगा। क्या लिखा है कि हमारी कंट्री में बहुत सारे डिफरेंट डिफरेंट तरह की कास्ट कास्ट हैं जिसके अपने अपने अलग अलग कल्चर हैं जो वो प्रैक्टिस करते हैं, अलग अलग बोली है, खाना है, म्यूजिक है, आर्ट है। तो जिस चीज़ की वजह से इन सभी को जब हम कलेक्टिवली देखते हैं तो ये एक बहुत ही मतलब बहुत ही एनरिच कल्चरल फैब्रिक जो है वो हमारी कंट्री का बनता है। So that's why it is the important merit of caste system, ठीक है। तो आज के जो मेरिट्स हम यहीं पे खत्म करेंगे, मुझे उम्मीद है कि आपको समझ आया होगा। बाकी नेक्स्ट वीडियो में हम लोग कवर करेंगे इसके डीमेरिट्स को लेके, ठीक है। चलिए, thank you so much, take care, bye bye.